नमस्कार, आजना वर्चुल क्रास्रूम ट्रेनिंग सेशन मा आप सवनू हर्दिक स्वागत छे आजे हुँ ITA मा चालता RFM ट्रेड अंतर्गत आइस केंडी प्लांट वीशे आप सवने विस्त्रूत रिते महित्गार करिश सवप्रथम तो आइस केंडी प्लांट इटले सु आइस केंडी मशीन एक युँ मशीन छे जयमा जुदा जुदा फ्लेवर वाड़ी केंडी बार अत्वा तो साधी भाषा मा कहिए तो कुल्फी बनाव माटेनू मशीन छे जयना विशे विस्त्रूत माहिती आपड़े स्लाइट ना माध्यम थिलैशू आइस केंडी प्लांट अत्वा तो आइस केंडी मशीन ए जुदा जुदा फ्लेवर वाड़ी केंडी बार अत्वा तो कुल्फी बनाव माटेनू मशीन छे आ मशीन माँ पण विविद मशीन जे रेफ्रेजेशन ने लगता छे ते प्रामाणेज वेपर कॉंप्रेशन रेफ्रेजेशन सिस्टम धरावतो युनिट छे के जे माँ ओपन टाइप अत्वातो सिल्ट टाइप कॉंप्रेशर नो उप्योग करवा माँ आवे छे तेनों कंडेंसर एर कुल्ड अने फोर्स कंवेक्शन टाइप होई छे आइसकेंडी युनिट नी कुलिंग कोईल सेकेंडरी रेफ्रेजेरंट माँ डुबाडेली होई छे रेफ्रेजेरंट ना फ्लो कंट्रोल माटे आ सिस्टम माँ एक्सपांशन वाल्व नो उप्योग करवा माँ आवेल होई छे आइसकेंडी मशीन सेकेंडरी रेफ्रेजेरंट धरावतु मशीन छे अहीं secondary refrigerant तरीके calcium chloride जेनु रासाइनिक नाम चे CCl2 अथवा glycol solution नो उप्योग करवा मा आवे छे विविद्ध refrigeration equipment मा secondary refrigerant तरीके brine solution वापरवा मा आवतु होई छे आ secondary refrigerant ice candy बनावा माटेना flavor solution नो cooling करी तेनु freezing करे छे ice candy plant ना भागो नीचे बतावेला छे तेना विविद भागो छे compressor, condenser, dryer अथवा filter, metering device, metering device तरीके expansion वाल अथवा तो capillary tube लगावेल होई छे evaporator अथवा cooling coil, brine water tank, agitator अने thermostat switch आ ice candy plant ना विविद भागो छे compressor, मां सौथी पेलो भाग छे, compressor, तो अइसकेंडी प्लांट मां compressor काया प्रकार नू होई छे तेनों specification अने ते करी ते व वर्क करे छे, ते आपड़े विश्त्रूत मां जोई ये ice candy plant मां reciprocating open type अथवा तो hermetically silk type compressor वप्राई छे आ compressor low pressure, low temperature वाड़ा refrigerant ने compress करे ने high pressure, high temperature मां रुपा अंतर करे छे अने compressed थायल रेफ्रेजरंड ने कंडेंसर मां मोकले छे, तेनी capacity एक थी 5 टन सुधी नी होई छे आगनू बिजू महत्वनू equipment छे कंडेंसर, एसकेंडी प्लांट मां air cooled कंडेंसर नों उप्योग थाई छे एर कुल्ड कंडेंसर नों उप्योग थाई छे, कॉंप्रेसर मां थी compressed थायलो high pressure, high temperature रेफ्रेजरंड कंडेंसर मां आवे छे कंडेंसर ए हवा औने पाणी नी बदत्ती अत्वा तो आइसकेंडी प्लांट मां जे हवा नी बदत्ती ठंडो करवा मां आवे छे कंडेंसर मां रेफ्रेजरंड ठंडो थावा थी, लिक्वीड मां रुपा प्रेशर तेनू तेज रहे छे आपने जाणीए छे तेम कंडेंसर अच़र तापमाने और अच़र दबाने वेपर नू लिक्वीड मां रुपा अंतर करे छे कंडेंसर मां थी लिक्वीड रस्रीजरंड फिल्टर मां जाई छे अत्वा तो यहने बिजू शब्द छे ड्राइर अत्वा स्ट्रेनर आपने एक प्लांट नू महत्वन एक्विम्मेंट छे कंडेंसर अने लिक्विड लाइन वच्चे ड्रायर इंस्टॉल करवा मा आवे छे ड्रायर नी एंदर रहेल सिलिका जेल अने जाड़ी लिक्विड रेफ्रिजरेंट मा आवेल भेज अने कच्रा ने आगर जवा देतु नथी जेती मिटरिंग डिवाइस बराबर कारिया आपी शके लिक्विड लाइन अने कुलिंग कोईल नी वच्चे मिटरिंग डिवाइस अथवा तो मिटरिंग डिवाइस तरेके एक्स्पांशन वाल अथवा कैपिलरी ट्यूब फिट करेल होई छे ड्रायर माथी लिक्विड लाइन द्वारा आवेल शुद्ध रेफ्रिजरंट नो मिटरिंग डिवाइस एटले के एक्स्पांशन वाल अथवा कैपिलरी ट्यूब प्रसरन करे छे अथवा तो एक्स्पांशन करे छे अने जे कुलिंग कोईल मा जाए छे कुलिंग कोईल अथवातो इवोपरेटर मा जाए छे रेफ्रिजरंट ना प्रसरन थी कुलिंग कोईल मा ठंड कुईत्पन थाए छे आइस केंडी प्लांट मा हाल मा वधारी प्रमाण मा थर्मोस्टेटिक एक्स्पांशन वाल नो उप्योग करवा मा आवे छे इवोपरेटर अथवातो इन्ने बिजु नाम छे कुलिंग कोईल मीटरिंग डिवाइस माथी एक्सपांड थाहेल लिक्विड रेफ्रिजरंट कुलिंग कोईल मा आवे छे जियां तेनू इवोपरेशन थाहे छे अन्ने तेनी आजबाजु फर्तु ब्राइन वाटर थंडु थाहे छे ब्राइन नी गर्मी रेफ्रिजरंट सोचीले छे तेथी ते लिक्विड माथी वेपर मा रुपांतर पामे छे आ वेपर रेफरीजरंट लो प्रेशर थाई ने सक्षन लाइन वड़े फरी कोंप्रेसर मा जाई छे आगणनू महत्वनों एक्विब्मेंट छे आइसकेंडी प्लांटनू ब्राइन वाटर टैंक आ टैंक माँ गल्वेनाईजड के स्तेल ना पत्रा माथी बनावामा आवेचे तेनी अंदर पाणी एथवा मिठा जेनू रासानिक नाम चे beansल नू ध्रावन बनावामा आवेचे ब्राइन वाटर टैंक एवी टैंक छे जे माँ पाणी औने मिठानू मिश्रन करी ने जे द्रावन बनावा माँ आवे छे तेने ब्राइन कहे चे अने ए जे संग्रा करे चे ए टैंक ने ब्राइन वाटर टैंक तरीके ओडखवा माँ आवे छे आ टैंक मा कुलिंग कोईल ब्राइन मा डुबेली रहे ते रिते टैंक नी दिवाल पर गोठ फेल होई छे टैंक नी फर्ती बाजु बहार ना भाग मा इंसुलेशन करी तेनी पर स्टिल के गल्वेनाईस पत्रु लगावी देवा मा आवे छे आगर्णू महत्वनों एक्विपमेंट छे एजिटेटर एजिटेटर नी आकरूती आप स्लाइड ना माध्यम थी निहाड़ी सको छो एजिटेटर ने साधी भाषा मा वलोवण केवाई छे ब्राइन वाटर टैंक मां बधी जग्याई टेंपरिचर एक सर्खू जड़वाई रहे ते माटे आइसकेंडी प्लांट मां ब्राइन वाटर टैंक मां एक एजिटेटर अथवातो वलोवण नी गोठवाण करवा मां आवे छे एजिटेटर नू कारिय एक सर्खू टैंपरेचर जड़वाई रहे ते माटे नूछे अने पाणी अने ब्राइन नूजे सॉल्यूशन जे छे एक सर्खू मिक्स रहे ते रिदे थेने वलोवानू कारिय करे छे जेनी आकरूती ने तेना पार्ट्स ना नाम आप स्लाइड नामाधियम थी जोई सको छो नीचे एनो भाग जेने केवाई छे एजिटेटर बेज बच्चे ना भाग ने केवाई छे क्लोथ मुवर एना उपपर ना भाग माँ छे बेरिंग्स एना तेनी उपपर ना भाग ने काये छे डॉक्स अने तेनी उपपर ना भाग ने एजी टेटर नी आकरूती आप स्लाइड ना माध्यम थी निहाडी सको छो जेनू कारिये छे ब्राइन वाटर टैंक मां बदी जग्याए एक सर्कूर टैंप्रेचर जाडववानो ठंडू पाणी हमेशा आपने जाणिये छे तेम इक कुद्रती नियम छे ठंडू पाणी हमेशा नीचे अन्य गरम पाणी हमेशा उपनी तरप रहतू होवा थी पाणी नू सर्कूलेशन करवू जरूरी बने छे जिती ब्राइन वोटर टैंक नी अंदर गतीमान रहे छे अन्य बरफ रूपे जामी जतू नती थर्मोस्टेट स्वीज थर्मोस्टेट स्वीज पनेक महत्वनू एक्विपमेंट चे आइसकेंडी प्लांट ध्वारा आइसकेंडी अथ्वा आइसकेंडी आइसकेंडी आइसक्रिम बनावा माटे माइनस 10 दिग्री सेल्सियस थी माइनस 12 डिग्री सेल्सियस टेंपरेचर राखवामा आवे छे ब्राइन नुँ टेंपरेचर एक सर्खु जड़वाई रहे ते माटे केंडी प्लांट ना वायरिंग माँ थर्मोस्टेट स्वीच मुटवामा आवे छे जी प्रमाणे टेंपरेचर जड़वातु होई ते मुझ जब आस्वीच नुँ सेटिंग करवामा आवे छे आइसकेंडी प्लांट द्वारा जी वस्तु बनावानी होई ते माटेनु मिश्रण आइसकेंड मा राखवामा आवे छे आकें ब्राइन वाटर मा मुखवामा आवे छे आइसकेंडी प्लांट नुँ कंस्ट्रक्षन अत्वातो बंधारन आइसकेंडी युनिट ने बे भाग मा बैंचवामा आवे छे आ बे भागों पैकी प्रथम अर्धो भाग आइस केंडी बनावा माटे औने तेने साचवा माटे ना हेतु माटे करवा मावे छे आइस केंडी ना भागों औने आ मशिन मा एक ब्राइन टेंक आपवा मावेली होई छे आ ब्राइन टैंक मां स्टोरेज टैंक गोठ वेली होई छे, जे बे भाग मां वेचायली होई छे एक भाग आइसकेंडी बनावा माटे जैरे बीजो भाग तैयार थायली आइसकेंडी ना स्टोरेज माटे वपराई छे आइसकेंडी मशीन नी बहार नी बोड़ी एटले के आउटर कैबिनेट अन्य ब्राइन टेंक नी वच्चे इंसुलेटिंग मट्रियल द्वारा ते बन्ने ने इंसुलेट करवामा आवेली होई छे आम करवाधी एटले के इंसुलेट करवाधी लोग eller धरावतु ब्राइन सोल्यूशन लोग टेंपरेचर एटले के तेमा माईनस 20 डिगरी सेल्सेस ती माईनस 25 डिगरी सेल्सेस जेटलो तेंपरेचर जडवातु होई छे जे आजुबाजुना वाताओं ना टेंपरेचर वच्चे उष्मानी आपले थतु अटका आवेचे आसकेंडी बनावा माटे ना मोल्ड मा कुल्फी बनावा माटेनु दरावन भरी तेने ब्राइन सोल्यूशन धरावती टैंक मा डुबाडवा मावेचे ब्राहिन सॉल्यूशन ने वलोव आमाटे एजिटेटर जे आपने अगाउजोई गया थेम एजिटेटर नी रचना करवामा आवेली छे जे ब्राहिन सॉल्यूशन ने वलोवे छे एटले के पाणी अने मिठाना द्रावन ने एक सर्खु मिक्स परिस्थिति मा राखे छे आम करवाथी स्टोरेज टेंक मा दरेक जग्याए ब्राइन सॉल्यूशन नू टैंपरेजर एक सर्खु जड़वाई रहे चे तद उप्रान ते आइसकेंडी ना अने ब्राइन सॉल्यूशन ना द्रावण बच्चे हीट ट्रांसफर अत्वा तो उश्मा वीनिव मैनो दर वधारे चे आइसकेंडी युनिट मा आइसकेंडी ना स्टोरेज माटे पन एक स्टोरेज सेक्षन आपेलू होई चे जे बनेली के तैयार थाएगेली कैंडी ना स्टोरेज करवाना उप्योग मा लेवा मा आवे चे युनिट नो वीजो अर्धो इतले की नीचे नो भाग रेफ्रिजेशन सिस्टम ने इंस्टॉल करवा माटे ना हितु माटे करवा मा आवे चे आ अर्धा भाग मां कॉंप्रेसर, कंडेंसर, ड्रायर अथ्वा फिल्टर वगेरेने गोठववा मा आवे चे युनिट नो आ भाग हाई साइट तरेके उडखाई चे कि जेमां हाई प्रेशर अने हाई टेंपरेचर मैंटेन थतु होई चे जेती तेने सिस्टम नी हाई साइट अत्वा तो युनिट नी हाई साइट तरेके उडखवा मा आवे चे आइसकेंडी प्लांट रेफ्रेजेशन सिस्टम आइसकेंडी प्लांट नी रेफ्रेजेशन सिस्टम अन्या बीजा डिफ्रीजर अन्य कुलर मुझाबज होई छे तेमा नीचे मुझाबनी वेपर रेफ्रेजेशन सिस्टम कार्य करे छे आइसकेंडी प्लांट मा आवती मुख्य खामियो कारणों अन्य निवारणों ऐसकेंडी प्लांट खाते नानी मोटी जुदी-जुदी खामियों जोवाव मडे छे आ खामी ना कारण अने तेनों निवारन नीचे मुझब छे ऐसकेंडी प्लांट मा उदबवती खामियों ऐसकेन नी प्लांट मा आपने स्लाइड ना माध्यम थी जोई सक्किये छे तेम गणी बदी खामियो उद्भावे छे जेवी के नबडु कुलिंग, कुलिंग थतु नधी, वारमवार ट्रिप थेई जवू, बोड़ी उपर इलेक्ट्रिक शोक लागवो, ब्राइन लिक थाव अवाज आववो, तो एनो पेल्लू खामी छे नबडु कुलिंग, अत्वातो पूर कुलिंग, एना माटेना कया कारणों होई सक्के छे, और एना निबार अणों, जी आप स्लाइड ना माध्यम थी जोई सको छो, एनो पेल्लू कारण होई सक्के छे, थर्मो स्टेट नू स खूबज उचात आप माने करे लू होई, जो आ कारण होई तो थर्मो स्टेट ना सेटिंग न योग्या करो, आगण, थर्मो स्टेट स्वीचuto नो नौ ब लूज होई, अत्वा तेना गरू होँ घसाई गया होई, जो आ कारण होई, तो तेना निबार न माटे थर्मो स्टे लिकेज होवा थी रेफरीजरंट ओचो थायल होई जो लिकेज होई तो लिकेज चेक करी दूर करो त्यार बाद योग्य जथामा रेफरीजरंट भरो आगननु कारण होई सके छे वधारे पड़ती दुरुजारी आबवा थी कनेक्षन अत्वा जोईंट लिकेज थायल होई तो पन कुलिंग नबडु आई सके छे तेना निवारन माटे दुरुजारी घटाडो रबर माउंटिंग बदली नवा नाखो लिकेज चेक करो अने लि नबडा कुलिंग माटे ना कारणों छे कॉम्प्रेसर द्वारा नबडु पंपिंग थातु होई जो आ कारण होई तो कॉम्प्रेसर चेक करो अने ओवरोलिंग करो आगननु कारण होई सके छे वाल्व रीड तुटी गयल होई अत्वा गसाई गयल होई जो वाल्व रीड वाल्मने चेक करो औने तेने बदलीने नवा नाखो आगणनू कारण होई सके छे नबणा कुलिंग माटेनु सिस्टममा भेज अने मिजा ग्यास होवा थी सिस्टम चोकब थाई गयू होई तो पन सिस्टममा कुलिंग नबणु आई सके छे जना निवारन माटे रेफरिजरं रिकावरी करो अने ड्राइ नाइट्रोजन वडे फ्लशिंग करो अने रेफ्रिजरन चार्ज करो नबडा कुलिंग माटेना बिजा कारणों छे ब्राइन टैंक नू इंसुलेशन बड़ी गुणवत्ता धरावतु होई जेना कारणे उष्मा निभिनी माई वधारे थातो होई अने कुलिंग प्रोपर आवतु न होई तो देना निभारन माटे ब्राइन टैंक माँ सारी गुणवत्ता धरावतु हो इंसुलेशन लगावो अने आगणनू कारण छे ब्राइन सॉल्यूशन नबडू होई जो ब्राइन सॉल्यूशन नबडू होई तो योग्या सांध्रता वाडू ब्राइन वापरो आगणनू कारण होई सके छे टैंक माँ एर लिकेज होई जो टैंक माँ लिकेज होई तो ते लिकेज दूर करो आगणना आइस का आइस केंडी प्लाइंट माँ अवता आवती खामी छे कुलिंग थतू नथी अथ्वा तो नो कुलिंग जो आ खामी उद्भावती होई तो तेना कारणों ने निवारन सौथी पेलू कारण होई सके चे मिकेनिकल भागो जिवाके कॉम्प्रेसर ना मुवेबल भागो वाल्व रीड पिस्टन रीड मा गसार पड़ेल होई तो आ बदा जे ये मिकेनिकल पार्ट्स जे चे तेने इगसायला पार्टों ने बदली नाखी नवा नाखो अगण ना नोकुलिंग माटे ना कारणों छे वधारे पड़ती द्रुजारी ना लिदे जोईंट लूस थवा थी सिल्डेट भाग माथी लिकेज थवा थी तो आ खामी ना निवारन माटे द्रुजारी घटे ते माटे योग्य रबर माउंटिंग लगावो अने लिकेज जोईंट चेक करी लिकेजिंग दूर करो आगणनू कारण होई सके छे नो कुलिंग माटे नू फिल्टर ड्रायर अथ्वा एक्स्पांशन वाल फिल्टर ब्लोक थई गया होई तेना कारणे पन कुलिंग ना उतु होई तो फिल्टर ड्रायर बदली नाखो एक्स्पांशन वाल बदली नाखो नो कुलिंग माटे ना बीजा काराणों छे ओईल, धूड के धूडना रचकणों वाडू होई तो तेना निवारण माटे ओईलने बदली नाखो आगणनू काराण होई सके छे कॉंप्रेसर मोटर नूँ वाइन्डिंग बड़ी गयू होई जो कॉंप्रेसर मोटर नूँ वाइन्डिंग बगड़ी गयू होई अथवा तो बड़ी गयू होई तो कॉंप्रेसर मोटर बदली नवी लगावो बिजो एक कारण होई सके छे फ्यूज बड़ी गयो होई अथवा तो पावर सप्लाई बंधायल होई तो तेना निवारण माटे fuse बदली नवा नाखो, पावर सप्लाई चेक करो नो कुलिंग ना बिजा कारणों होई सके चे, लोड वदगट थवाथी, कोंप्रेसर नी मोटर ओवलोड थवाथी बड़ी गयल होई तो तेना निवारण माटे कोंप्रेसर मोटर बदली नवी नाखो, ओवरलोड प्रोटेक्टर योग्य रेंज नू फिट करो आगणनू कारण होई सके चे, सोलेनोईट वाल बड़ी गयल होई जो आ कारण होई तो तेना निवारन माटे सोलेनोइट वाल्व ने बदली नाखो आगणनू बिजुएक कारण होई सके छे नोकुलिंग माटेनू थर्मोस्टेट स्वीच ना पॉइंट बगड़ी गया होई अथवा तो बड़ी गया होई हप एटलेके हाई प्रेशर अने लो प्रेशर स्वीच बड़ी गया होई तो तेना निवारन माटे थर्मोस्टेट स्वीच ना पॉइंट ने साफ करो हाई प्रेशर एटलेके हप अने लो प्रेशर स्वीच एलेके लपी स्वीच बदली नवी नाखो आइसकेंदी प्रांट नी बिजी एक खामी चे वारमवार ट्रिप थे ज़ाँ अथ। अत्वा grandmother anniversary ट्रिपिंग एना माड़े ना कारणों आप स्लाइड ना माध्यम थि? आइसकेंदी प्रांट मां जो माड़ wilderness लोद कारणों होई शाखे चे. कॉंप्रेसर मोटर अथ्वा तो कॉंप्रेसर नी बेरिंग जाम धैगे होई तो देना निवारन माटे जाम बेरिंग बदली नाखो बिजु कारण छे डिस्चाज प्रेशर वधारे पड़तु होई जो discharge pressure वधारे पड़तु होई तो high pressure नी खामी ना कारण चेक करी ते खामी ने दूर करो बिजा कारणों छे frequently tripping ना कंडेंसर नी fins पर धूर जमा थावा थी ब्लोक थे गे होई तो तेना निवारण माटे कंडेंसर नी fins पाणी वड़े force थी बराबर साफ करो आगणनू कारण होई साकेचे सिस्टम माँ non-condensible bio मिश्रिध होई तो सिस्टम माँ रेफ्रीजरं रिकावरी करो dry nitrogen वड़ें flushing करो योग्य ग्रेड नो रेफ्रीजरं भरो आगणनू कारण होई साकेचे सिस्टम माँ vacuum बराबर न करेल होई तो सिस्टम माँ जो वेक्यूम बराबर न करेल होई तो सिस्टम माँ नवो गेस चार्ज करता पहला तेने बराबर वेक्यूम करो अने त्यार बाद नवो गेस चार्ज करो Frequently Tripping ना आगर ना कारण होई सके छे Oil नू लिकेजिंग तेमाज ओछा ओईल ना लिधे ओईल नी अच्छत सरजावा थी तो तेना निवारन माटे लिकेजिंग चेक करो, ओईल योग्य लेवल सुधी भरो आगर नू कारण होई सके छे, वोल्टेज वदगट थवाथी, ओवल्लोड रिले वारमवार ट्रिप थती होई जो आ कारण होई तो वोल्टेज स्टैबिलाइजर लगावो, ओवल्लोड रिले योग्य रेंज नी वाप्रो अथ्वातो लगावो frequently dripping ना आगर ना कारण होई सके छे, कॉम्प्रेसर मोटर नू वाइन्डिंग बड़ी गयू होई, तो ते इलेक्ट्रीक मोटर ने बदली नाकवी, तेना निवारन माटे आगर्णू कारण होई सके चे कोंप्रेसर ना भागो मां गसारो पडेल होई अत्वा कोंप्रेसर गरम थाई जतू होई तो कोंप्रेसर ना गसायला भागो बदली नाखो अत्वा तो कोंप्रेसर बदली नाखो आगर्णू कारण छे इलेक्ट्रिक कनेक्षन लूज होए जो आ कारण होए तो तेना निवारण माटे तमाम इलेक्ट्रिक कनेक्षन टाइट करो आइसकेंडी प्लांट ना विजी खामियों छे बोड़ी उपपर इलेक्ट्रिक शोक लागों इल्लेके आइसकेंडी मशेन जे छे तेना बोड़ी पर इलेक्ट्रिक शोक, इलेक्ट्रिक लिकेज इन धा बोड़ी तो देना कारणों औने निवारन अब स्लाइड ना माध्यम थी जोई सको जो तेना कारणों मा पेल्लू चे वधारे पड़ा वाइब्रेशन ने लिदे मोटर साथे नो अर्थ टर्मिनल निकडी गयो होई औने फाउंडेंशर रबर पीगडी गया होई तेना बोल्ट कपाई गया होई तो देना निवारन माटे नवा रबर माउंटिंग अने नट बोल्ट लगावी ने माउंटिंग मजबूत बनावो अर्थिंग वायर ने मोटर साथे अर्थ करो आगण ना इलेक्ट्रिक शोक लागवाना आगण ना कारणों छे बधारे पड़ दा वाइब्रेशन अने भेजना लिदे प्लांट नो अर्थिंग खराब थे गयो होई तो देना निवारन माटे थर्मोस्टेट स्वीच, HP अने LP स्वीच ना कनेक्शन साफ करो अने फरीथी कनेक्शन करो आगण नू कारण छे थर्मोस्टेट स्वीच, HP अने LP स्वीच नू कनेक्शन लूस अत्वातो बड़ी गयल होई आगण ना कारणों छे सतत वधारे पड़ती गर्मी नाली दे स्वीच नी कोईल बड़ी गयल होई तो देना निवारन माटे वधारे पड़ती गर्मी उत्पन धवानू कारण सुधी तेनू निवारन करो ने स्वोलेनोईट वाल बल्दी नाखो आगण नू कारण छे इलेक्ट्रिक शोक बड़ी परावानू ब्राइन एजिटेटर मोटर बड़ी गयल होई जो आ कारण होई तो एजिटेटर मोटर बदली नाखो अने आगण नू कारण छे मोटर नू वाइन्डिंग बड़ी गयल होई जो मोटर नूँ वाइंडिंग बड़ी गयल होई तो मोटर वाइंडिंग नूँ सर्वीसिंग करो औने तेने वार्निश करो आइसकेंडी प्लांट मां बीजी एक खामे उदबावे छे के तेमा थी ब्राइन लीक थतु होई छे Brine Leakage in Ice Candy Plant तो तेना कारणों औने निवारन नीचे मुझब छे तेनो पेल्लू कारण छे Agitator औने मोटर नी पुली वच्चे Misalignment ना लिदे Agitator ना बुष मां घसारो पड़ियो होए तो तेना निवारन माटे Agitator ना शाफ्ट ना बुष बदली नाखो मोटर ने Agitator नी पुली वच्चे Alignment करो तेना बिजा कारणों छे Ice Cream Storage टैंक ने वारम वार बहर काडवा थी तेनी बहरनी बाजुए कार्ट लागे छे अन्ने टैंक लिकेज थाई छे तो तेना निवारन माटे MS टैंक ने बहरनी बाजुए Oil paint लगावो जो काड जनाए तो काड साफ करिया बाद Oil paint लगावो Ice Candy प्लांट माँ बिजी एक खामी उदबवे छे अवा जाओ एटले के noise problem तेना कारणों अने निवारन स्लाइड माँ जोई रहा चोयम छे Condenser Housing तेनु पेल्लू कारण छे Condenser Housing mounting bolt loose थायाला होई अत्वा तेनी शीट कटाई गयल होई तेना निवारन माटे Condenser Housing mounting bolt टाइट करो काड लागल शीट ने बदली नवी लागावो आगणना कारण होई सके छे Compressor motor नी बेरिंग माँ घसारो पड़ियो होई तो तेना निवारन माटे खराब गसायल गयल बेरिंग ने बदली नाखो आगणनू कारण छे Motor ना सर्वीसिंग बराबर ना करेला होई तो motor नू सर्वीसिंग बराबर करो Unbalance rotation ना कारणे ध्रुजारी आवती होई तो motor बैलेंस माँ फरे ते मुझब लगावो आगणना कारणों छे Fan motor नी blade डिली होई तो तेना निवारन माटे Fan motor नी blade ने टाइट करो Solenoid valve plunger अत्वा स्प्रिंग गसाय गयल होई तो Solenoid valve plunger अत्वा स्प्रिंग ने बदली नवी नाखो Agitated ना बूष गसाय गयल होई ना कारणों माँ विजू एक छे एनिखा एना निवारन माटे Agitated ना बूष बदली नाखो आगणनू कारण होई साके छे पुली ना gear teeth माँ गसारो पैडेल होई तो पुली ना gear teeth ने बदली नाखो आगणना कारण मा compressor motor नी bearing माँ गसारो पड़ियो होई तो खराब गसायल बेरिंग ने बदली नाखो आगणनू कारण होई साके छे motor ना servicing बराबर करेल ना होई तो motor ना servicing बराबर करो तधा unbalance rotation ना कारणे जो दुरुजारी आवती होई तो motor balance मा फरे ते मुझब लगावो आगणना कारणों मा अने निवाराणों छे fan motor नी blade डिली धाय गेली होई तो fan motor नी blade ने tight करो solenoid valve ना plunger गसाय गया होई तो ते बदली नवा नाखो agitate ना boost गसाय गयला होई तो ते बदली ने नवा नाखो gear teeth मां गसारो पड़िल होई तो gear teeth बदली नवा नाखो आगणना कारणों छे agitate नी पुली अथवा build खामी युकत होई तो agitate नी पुली अथवा build ने बदली नाखवा foundation bolt loose थे गया होई तो foundation bolt tight करो अने तेनो आगणनों कारण छे expansion valve बैलोज नबडो होई अने needle घसाएली होवा थी leakage होवा थी तो तेना निवारण माड़े expansion valve बदली नवा नाखो आजे आपने जोईवें ice candy plant मा आपता भागो तेना तेनों working दरेके दरेक parts नों working ice candy plant करीते work करे चे ते आपने slide ना माध्यम थे जोईवें ice candy ना विविद भागो चे compressor, condenser, evaporator expansion device expansion device तरेके capillary tube अथवा थो thermostatic expansion valve जे तेना विश्तरूद भागो चे आ ice candy machine पन vapor compression refrigeration system परच चाले चे जे आपने अगाव जोई गया चे vapor compression refrigeration system के जे compressor माँ जे low pressure evaporator माथी जे low pressure low temperature refrigerant gas जे आवे चे तेने compressor high pressure ने high temperature high temperature high temperature करी ने compress करे चे अने discharge rate ध्वारा condenser मा high pressure high temperature जे वेपर स्वरूप माँ मोख ले चे condenser जिया हवा अत्वा पाणी न माध्यप्ति माध्यम थी ते रेफ्रिजरण नू condensation करे चे अने ते माथी high pressure high temperature liquid स्वरूप नो refrigerant gas expansion device माँ जाए चे expansion device आ refrigerant gas नू expansion करे चे जे माध्यम थी ते लो प्रेशर लो टेंप्रेचर लिक्विड स्वरूप नो gas evaporator माँ मोख ले चे evaporator ए हीट एब्सॉप करवानों कारिय करे चे कि जे refrigerant heat ने एब्सॉप करे चे अने low pressure, low temperature low temperature low pressure वेपर स्वरूप नो gas फरी पाचो compressor माँ compressor माँ दाखल करे चे आर रिते आखी vapor compression cycle ice candy plant माँ चालती रहे चे अने आर रिते ice candy plant work करे चे जे आपने आज लाइड माँ जोयू थैंक यू